इस वक्त मौजूद है में अनपडी जनपद में और हमारे साथ मौजूद है यहांके कदावर यवा समाजिक कारकरता अनमोल साकी जो अन्य विस्वों पर कारकरने के साथ साथ लगातार सरकार से हिंदी को राष्टवाथा का तरजा दिलाने की मान कर रहे हैं अनमोल जी आखिर क्या कारण हिंदी आजादी से इतने वर्ष भी इतने पर भी राष्टवासा नहीं वन पाई है देखिए मैं बहुत संचेट में कुँगा इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि लोग हिंदी को राष्टवासा आपका दर्जा दिलाने की मांग करते हैं लेकिन सिर्फ 14 सितंबर को लोग बहुत कहते मिल जाएगे कि हिंदी कुराष्टवासा का दर्जा दिया जाए लेकिन 15 सितंबर को भूल जाएगे कि हमने 14 सितंबर को क्या कहा था साल का प्रतियेक दन आपका है आप आंदोलन करिए संगटित होकर इंतजार सिर्फ 14 सितंबर का मत करिए समाज के प्रतियक ब्यक्ति को संगटित होकर सरकार से मांग करनी चाहिए कि हिंदी कुराष्ट बासा का दर्जा दिया जाए किशुर हों, चाहे अदेर हों, चाहे युवा हों, चाहे बुजुर्ग हों सब को मिल करके मांग करनी चाहिए और ये तो एक ऐसा मुद्दा है जिस पर किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी और अगर होगी तो वह वेक्ति इस देश से मुखबत नहीं करता है प्रेम नहीं करता है उस वेक्ति को तत्काल ये देश छोड़ देना चाहिए दूसरा कि हिंदी एतने बर्स बीत गए आजाती कि एतने बर्स बीतने के बावजूद भी राष्ट बासा नहीं बन पाई ये सर्म ना के हर हिंदुस्तानी के लिए हिंदी को राष्ट बासा का धर्जा दिलाने के लिए संगलटित रोकर सरकार से मां करिए सरकार आपकी बात जरूमाने.